Hi friends, welcome back. First of all sorry for a long break. देखिए, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि अपने electricity bill को हम कैसे रिड्यूस कर सकते हैं। देखिए, इस वीडियो में आपको 10 से ज़्यादा ऐसे टिप्स बताऊंगा जिनकी हेल्प से आप अपने बिजली का बिल को कम कर सकते हैं। फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहला पॉइंट है हमारा कि हमें घर में जो लाइट इंस्टॉल करनी है उस टाइम पे ये ज़रूर ध्यान रखना है कि कहाँ पे कितने लक्स की रिक्वायरमेंट है। मेरा मतलब है कि अगर हमें किचन में पाँच वाट के बल्ब से काम तो हम उतने ही एलईडी बल्ब लगाएं, ना कि हम बीस वाट का बल्ब लगा दें, ठीक है ना। अगर हम इस चीज़ का ध्यान रखेंगे तो हम डेफिनेटली electricity सेव कर पाएंगे। देखिए, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, अगर कहीं भी सौ वाट या दो सौ वाट के बल्ब लगे हैं जो पहले हम इनकैंडिसेंट बल्ब यूज़ करते थे, अगर वो लगे उनको तुरंत एलईडी बल्ब से रिप्लेस कर देना है। देखिए, अगर हम इनकैंडिसेंट बल्ब को एलईडी लाइट से रिप्लेस कर देते हैं तो हमारा जो बिल है, जो हमारा कंजप्शन है, वो अस्सी परसेंट तक कम हो जाएगा, वन फिफ्थ रह जाएगा, यानी कि बीस परसेंट ही कंजप्शन होगा। पॉइंट है हमारा, अगर आपके घर में मल्टीपल लाइट्स हैं, मान लो कोई एक बड़ा सा हॉल है जहाँ पे आपके यहाँ पे कम से कम बीस लाइटें लगी हैं और आपके एक स्विच दबाने से दस लाइट जल जाती हैं, दूसरा स्विच ऑन करने से दस लाइटें और जल जाती हैं। लेकिन क्या होता है, कुछ टाइम बाद कुछ लोग उठ के चले जाते हैं वहाँ पे, सब लोग नहीं होते या लोग नहीं होते वहाँ पे, तो बार बार ऑन ऑफ तो नहीं करता कोई, कई बार आप भूल जाते हैं। तो वहाँ पे क्या आप मोशन सेंसर यूज़ कर सकते हैं कि जैसे ही लोग निकल जाएँ वहाँ से तो लाइटें बंद हो जाएँ। या आप ऐसे कर सकते हैं कि दस में से आठ लाइटें आप सेंसर पे डाल सकते हैं कि जब से वहाँ सब लोग निकल जाएँ वहाँ से तो आठ लाइटें बंद हो जाएँ, सिर्फ दो ही लाइट जलती रहें वहाँ पे। तो इस तरीके से भी आप electricity सेव कर सकते हैं। आप सोचेंगे ये आपकी आठ लाइट हैं, अगर हो सकता है आप इंडस्ट्री में हो या आपके घर में बहुत सारे रूम हो, ठीक है ना, या आप कहीं किसी कंपनी में जॉब करते हो, वहाँ पे मल्टीपल लाइट्स होंगी, ठीक है ना, वहाँ पे सौ पाँच सौ लाइटें होंगी। अगर वहाँ पे सबको मोशन सेंसर पे कर दें, अगर आप कैलकुलेशन करेंगे तो देखेंगे आप कितना सारा आप electricity सेव कर सकते हैं और आपके बिल को कम कर सकते हैं। देखिए, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा यूज ऑफ टाइमर। देखिए, जहाँ हमारी मल्टीपल लाइट्स एक साथ ऑन करनी होती है हमें, स्पेशली आउट एरिया में, मान लो कि आपके पास पोल लाइट्स हैं, ठीक है ना, तो अगर आप टाइमर लगाएंगे उसका फ़ायदा क्या होगा कि आपको मान लीजिए शाम को छः बजे लाइट ऑन करनी है और सुबह छः ही बजे बंद करनी है, तो उसमें आप टाइम सेट कर देंगे तो लाइट एक तो टाइम से जल जाएगी, और दूसरा होगा क्या, जितना आपने टाइम सेट किया, मान लो छः बजे दिन निकल जाता है तो छः ही बजे वो बंद हो जाएंगे जितना आपने टाइम सेट करा। तो ऐसे क्या होगा, आपकी electricity वेस्ट नहीं होगी। मान लो कई बार क्या होता है, हम छः की जगह उसको आठ बजे बंद कर रहे हैं, नौ बजे बंद कर रहे हैं, भूल जाते हैं बंद करना उसको, तो यहाँ आपके एक तो लाइटें आपके टाइम से ऑन ऑफ हो जाएंगी और आपकी electricity भी सेव होगी, जो कि वेस्ट नहीं होगी। देखिए, टाइमर मार्केट में दो तरीके के आते हैं, एनालॉग भी और डिजिटल भी।
तो एनालॉग जो टाइमर है उस पर कैसे सेट करते हैं, कैसे कनेक्ट करते हैं, उस पर ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा।
नेक्स्ट पॉइंट है हमारा keep the lights clean for better lighting. अगर आपकी लाइट साफ नहीं होंगी, क्लीन नहीं होंगी, तो क्या होगा, आपको लाइटिंग कम मिलेगी। हो सकता है अट्ठारह वाट की लाइट से भी आपको लगे कि सिर्फ पाँच वाट जैसी लाइट मिल रही है आपको, जितना पाँच वाट की लाइट जो आपको लाइट देती है उसके बराबर मिल रहा हो। तो इसलिए आपको लाइट्स को भी एक रेगुलर बेसिस पे महीने पे दो महीने में आपको क्लीन कर लेना चाहिए।
देखिए अब चलते हैं एक इम्पोर्टेंट पॉइंट की तरफ, जहाँ जिसकी वजह से सबसे ज़्यादा कंजप्शन होता है, जो आपके बिल को दो से तीन गुना बढ़ा सकता है, एसी। अगर आप एसी चलाते हैं तो इन पॉइंटों का ज़रूर ध्यान रखना है आपको। जैसे कि पहला पॉइंट क्या है, आपको एसी की जो फ़िल्टर है वो वन मंथ में एक बार ज़रूर क्लीन कर लेना चाहिए। देखो फ़िल्टर को क्लीन करने से क्या होगा, इससे क्या होगा, हमारा रूम जल्दी से ठंडा हो जाएगा और कंप्रेसर को कम काम करना पड़ेगा और हमारा कंजप्शन कम आएगा। कर सकते हैं इसी केस में। देखिए कई बार क्या होता है, हमें क्या करता है, हम सोने के बाद क्या करना होता है हमें, देखिए रात में नॉर्मली क्या होता है, टेम्परेचर डाउन हो जाता है ऑलरेडी, ठीक है ना। तो उस केस में क्या करते हैं हम, एसी ऑन कर देते हैं, उसके बाद सोचते हैं कि उठेंगे रात में दो घंटे बाद, तीन घंटे बाद, हम क्या करेंगे, एसी को बंद कर देंगे। बट होता क्या है कि हमारी आंखें नहीं खुलती और हम सुबह देखते हैं कि एसी पूरा रात चल रहा था और बिल आ जाता है जी चार हज़ार पाँच हज़ार। तो उस केस में क्या करते हैं, एसी के रिमोट में क्या होता है, टाइमर का ऑप्शन होता है, उसमें आप टाइमर में टाइम सेट कर दीजिए और आपका एसी ऑटोमेटिक दो या तीन जितना भी आप टाइम डालेंगे उसके हिसाब से ऑटोमेटिक ऑफ हो जाएगा। नेक्स्ट क्या है, देखिए हमारे जो है ना, अगर हम एसी का जिस रूम में भी यूज़ कर रहे हैं वहाँ पे जो होते हैं विंडोज होते हैं लीक प्रूफ होनी चाहिए। देखिए होता क्या है, अगर आपका एसी चल रहा है और कूलिंग जो होती है वो विंडो से धीरे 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 बाहर जा रही है, तो क्या होगा, आपके एसी को ज़्यादा काम करना पड़ेगा, या बाहर से गर्म हवा आ रही है, ठीक है ना, तो एसी को ज़्यादा काम करना पड़ेगा आपका रूम को ठंडा करने में, ठीक है ना। तो क्या वो कंप्रेसर ज़्यादा चलेगा, ज़्यादा कंजप्शन होगा। तो इसलिए ध्यान रखिएगा, अगर आप एसी यूज़ कर रहे हैं तो आपको विंडो प्रॉपर बंद होना चाहिए। देखिए अगर हम फ़ैन के कंपैरिजन में एसी का कंपैरिजन करते हैं तो एक फ़ैन को चलाने में लगभग पचास पैसे के आसपास ही घंटे का खर्चा आता है, ठीक है ना। जबकि एसी के केस में आपका लगभग आठ से दस रुपये पर घंटा का कंजप्शन आता है। अगर आपने दस घंटे चला दिया तो आपका बिल अस्सी रुपये एक दिन का। एक एसी के केस में आप जो है एसी को 24 या 24 पे ही सेट करके चलाइएगा। इससे क्या होगा, एसी को कम काम करना पड़ेगा, ठीक है ना। अगर आप 18 पे करके एसी को चलाएंगे, 18 डिग्री सेल्सियस पे सेट करके चलाएंगे, तो एसी को ठंडा करने के लिए ज़्यादा काम करना पड़ेगा और उसकी वजह से ज़्यादा कंजप्शन आएगा। एसी को आप जितना ज़्यादा टेम्परेचर सेट करेंगे उसको उतना ही कम काम करना पड़ेगा और उतना ही आपका बिल कम आएगा। जितना टेम्परेचर आप ज़्यादा कम करेंगे उसको उतना ज़्यादा ही काम करना पड़ेगा और जितना ज़्यादा काम करना पड़ेगा उतना ही electricity ज़्यादा कंजप्शन होगा और उतना ही आपका बिल ज़्यादा आएगा। तो अवॉइड करिएगा कभी भी एसी को 24 से नीचे ना चलाएं। और इम्पोर्टेंट इक्विपमेंट्स के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, दैट इज़ फ्रिज, रेफ्रिजरेटर, ठीक है ना, सभी के घर में होगा, ठीक है ना। तो हम कई सारी गलती करते हैं फ्रिज के केस में। देखिए कई बार क्या होता है, हम लोग खाना गर्म किया, दूध गर्म हुआ, फटाक से उठाया फ्रिज में रख दिया। देखिए फ्रिज का काम क्या है, फ्रिज का काम है ठंडा करना है, ठीक है ना। तो वो एसी की तरह काम कर रहा है, उसके लिए फ्रिज के लिए जो फ्रिज है अंदर का पार्ट, वो उसके लिए रूम है, ठीक है ना। तो जैसे रूम में अगर आपको गर्म चीज़ रख दो, ज़्यादा गर्मी हो, तो इसी को उतना ही काम करना पड़ेगा टेम्परेचर मेंटेन करने में। तो सेम फ्रिज के केस में होता है, अगर उसमें गर्म चीज़ रख दोगे तो उसको उसको ठंडा करने में उतना ज़्यादा काम करना पड़ेगा, उतना ज़्यादा कंजप्शन होगा, उतना ही आपका बिल ज़्यादा आएगा। तो कभी भी अवॉइड करिएगा कि उसमें कभी भी कोई भी आपको गर्म आइटम नहीं रखना है, पहले उसको ठंडा करिएगा तब फ्रिज के अंदर रखिएगा। देखिए नेक्स्ट है, आपको फ्रिज को कभी भी सनलाइट में नहीं रखना है, फ्रिज के ऊपर कभी भी सनलाइट नहीं आनी चाहिए।
आपके घर में ओल्ड अप्लायंसेस है, जैसे कि आपके पास पुराने टीवी हैं, तो आप उनको रिप्लेस कर सकते हैं एलईडी से। आप देख सकते हैं कि आपका कितना कम कंजप्शन आएगा एक ही महीने में, ठीक है ना। अगर आपके पास पुराना फ्रिज है तो आप उसको नए फ्रिज से रिप्लेस कर सकते हैं।
देखिए पहले के टाइम में जब कंपनियां आइटम्स मैन्युफैक्चर करती थी, चाहे वो टीवी, वो फ्रिज हो, चाहे वो एसी हो, ठीक है ना, चाहे वो आयरन हो, तो उस टाइम पे कंपनी इस चीज़ को लेकर चिंतित नहीं होती थी कि जो हमारा कस्टमर है उसका कंजप्शन ज़्यादा आएगा। लेकिन आप आज देख सकते हैं कि मार्केट में जो भी कंपनियां मैन्युफैक्चर कर रही हैं, देखिए उनकी सबसे पहले प्रायोरिटी यही होती है कि कंजप्शन कम से कम आए। तो आप देख सकते हैं हर इक्विपमेंट्स के ऊपर आज के टाइम में रेटिंग आ रही है, ये 2 स्टार है, 3 स्टार है, ठीक है ना। उसके ऊपर बाकायदा वोटेज भी लिखी रहती है, तो आप उसको देख कर ही कोई भी प्रोडक्ट खरीदें।
So thank you so much for watching the complete video. I hope video आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.